है लो गाईस स्वागत आप सभी का एक नए वीडियो में ये वीडियो वैक्विम पॉम के उपर होने वाला है आप देख सकते हो हमारे पास ये वैक्विम पॉम है दस ये पेम का प्लैटनियम कंपनी का इसके अंदर बिल्कुल ओइल नहीं है आप देख सकते हो ओईल लेवल तो इसके अंदर बिल्कुल ओइल नहीं है अगर हम आईसे वैक्विम को चलाएंगे तो ये पंप खराब हो सकता है या फिर ओर ही ठोके जाम हो सकता है ये पीछे के तरफ है मोटर का पार्ट और आगे के तरफ है पंप का पार्ट तो जब ये आप ये वैक्विम पॉम्प तरह से साउंड आ रहा है और यह बहुत गरम हो रहा है तो अब हम वाइल डालेंगे चालू इसमें मैं आपको वैक्विम पॉम्प का ये कौन से ब्रेंड का मुझे पता नहीं लेकिन हमें वैक्विम पॉम के साथ ही मिला था उसके बॉक्स के अंदर है तो अब हम आराम से डालते हैं थोड़ा गिर गया डालने करें देखे गाइस अभी साउंड चेंज हो रहा है इसका अगर इसके अंदर वाइल नहीं रहेगा तो वैक्विम भी नहीं करेगा देखे अब भी हिलना स्टार्ट हुआ अब भी साउंड चेंज होगा इसका पूर तो गाइस जैसे आप देख सकते हैं इसका पूरा साउंड चेंज हुआ और यहां भी हावा भी फेक रहा है देखो पहले बिल्कुल हावा नहीं है तो इसके लिए वैक्विम के अंदर का ओइल देखना भी हमारा काम है अगर वैल लेवल लो है तो हमें उसमें आयल डालना चाहिए यह आल की लेवल इस लेवल तक हम इसका ओइल मैंटेन रखेंगे तो वैक्विम भॉम को कोई भी प्रॉब्लेम नहीं आएगा तो गाईज आज के वीडियो में इतना अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजे चैनल पने हो तो सब्सक्राइब कीजे हमारा दुसरा एक यूटूब चैनल है जहाँ आप हम डेली लाइव आते हैं और साइट पे जो भी काम चलता है उसे हम लाइव पे दिखाते हैं डिस्क्रिस्ट्रेन में दिये हुए लिंक पे क्लिक करके आप हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और यार अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो यार लाइक ठोकते हैं शेर मारो और इस चैनल का सब्सक्राइब बटन लेके भागते हैं साथ ही उससे लगके जो घंटी है उसे भी बजाते हैं निकलो झाल